हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक पटवारी का प्रैक्टिस सेट लेके आई हूँ। आ, ये अलग-अलग प्रश्न हैं, टोटल पचास प्रश्न हैं और अलग-अलग सब्जेक्ट के हैं और बहुत शानदार प्रश्न हैं जिनके आने की संभावना है। ऐसे ही मैं बहुत सारे प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगी। बाकी हमारे जो चैनल है उस पर पटवारी का एक क्रैश कोर्स चल रहा है जिसमें उनचास क्लासेस हो चुकी हैं और वो ज़रूर देखिएगा। और प्रबंधन का और एम पी जी के और करंट अफेयर्स की भी अलग-अलग क्लासेस चल रही हैं तो उनको देखिएगा। ये मैंने अलग प्रैक्टिस सेट के लिए बना दिया है ताकि इसमें पंद्रह बीस प्रैक्टिस सेट मैं अलग से ही करवा दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, पहला जो क्वेश्चन आ रहा है वो विज्ञान से संबंधित आ रहा है, क्योंकि विज्ञान के संबंधित भी पच्चीस प्रश्न आने हैं, तो इससे ही संबंधित कुछ प्रश्न हम विज्ञान के भी करेंगे, कुछ जीके के, कुछ हिंदी के, कुछ इंग्लिश के, कुछ प्रबंधन के, कुछ कंप्यूटर के प्रश्न करेंगे। पहला क्वेश्चन है, रामसर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या है? रामसर जो है, रामसर इस एक स्थल है जो कि ईरान में है और रामसर का जो सम्मेलन सबसे पहला हुआ था वो उन्नीस सौ इकहत्तर में ही हुआ था। ये आर्द्र भूमि जितनी भी हैं भारत में या पूरे विश्व में, सबके संरक्षण के लिए, आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए ये सम्मेलन होता है। और जितने भी आर्द्र भूमि स्थल हैं, जितनी भी भारत में और विश्व में आर्द्र भूमि स्थल हैं, वो इसमें शामिल कर ली जाती हैं, हर साल यहाँ पे शामिल हो जाते हैं। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? आर्द्र भूमि का संरक्षण। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि रामसर कहाँ पे है, तो आप ये भी ध्यान रखिएगा कि रामसर कहाँ पर है, ईरान में है। ये भी ध्यान रखिएगा रामसर सम्मेलन सबसे पहले कहाँ पे हुआ था, तो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? ईरान में। ईरान में ही रामसर एक स्थल है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय नाइट्रोजन के भीतर नाइट्रेट का सूक्ष्मजीवीय विघटन क्या कहलाता है? जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है वो नाइट्रेट, वो जो नाइट्रेट में बदल जाती है तो वो सूक्ष्म जीवी उसका विघटन होता है, मतलब सूक्ष्म जीवों द्वारा उसका विघटन होता है, तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है? वायुमंडलीय नाइट्रोजन के भीतर नाइट्रेट का सूक्ष्म जीवीय विघटन क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है विनाइट्रीकरण। क्या कहलाता है? विनाइट्रीकरण। याद रखिएगा, जब नाइट्रोजन का, नाइट्रेट का सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटन होता है, सूक्ष्म जीवों द्वारा विघटन होता है, तो वो विनाइट्रीकरण कहलाता है, जब सूक्ष्म जीवियों द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? इनमें से किसे वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? Methyl alcohol, ethyl alcohol, ethylene glycol या ग्लिसरॉल। तो मैथिल अल्कोहल जो होता है उसको बोला जाता है वुड स्पिरिट। किसको बोला जाता है? मैथिल अल्कोहल को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? मैथिल अल्कोहल को बोला जाता है वुड स्पिरिट। मिथाइल अल्कोहल क्या कहलाती है? वुड स्पिरिट कहलाती है। वुड मतलब होता है लकड़ी, तो वुड स्पिरिट किसको बोलते हैं इनमें से? मिथाइल अल्कोहल को वुड स्पिरिट बोलते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से याद कर लीजिएगा कि वुड स्पिरिट किसको बोलते हैं, मिथाइल अल्कोहल को बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, दो निकटस्थ वस्तुओं में भेद करने की क्षमता क्या कहलाती है? दो हम पास की वस्तुएँ होती हैं, उनमें अगर हम भेद करते हैं तो वो क्षमता क्या कहलाती है? तो दो निकटतम वस्तुओं में भेद करने की क्षमता कहलाती है विभेदन क्षमता। दो निकटतम वस्तुओं में भेद करने की क्षमता कौन सी क्षमता कहलाती है? विभेदन क्षमता कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, अवरक्त किरणें कौन सी किरणें होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें, अनुप्रस्थ तरंगें, यांत्रिक तरंगें या विद्युत चुम्बकीय तरंगें। तो अवरक्त तरंगें कौन सी होती हैं? तो सबसे पहले आपको बताऊँ कि अनुदैर्ध्य तरंगें कौन सी होती हैं। जब भी आपसे पूछें कि इनमें कौन सी तरंगें, आपको ध्वनि तरंग बोल दें, प्रकाश तरंग बोल दें, दोनों बोल दें, तो याद रखिएगा अनुदैर्ध्य तरंग जो हैं वो ध्वनि तरंगें हैं। अनुदैर्ध्य तरंगें कौन सी हैं? ध्वनि तरंगें हैं। अनुप्रस्थ तरंगें कौन सी होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगें प्रकाशीय तरंगें जो होती हैं वो अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। यांत्रिक तरंगें जो किसी यंत्र से निकलती हैं, विद्युत चुंबकीय किरणें जो किसी अल्ट्रावायलेट रेज जो होती है, विद्युत चुंबकीय जो विद्युत इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक दोनों को लिए होती हैं तो वो कहलाती हैं विद्युत चुंबकीय किरणें। और अवरक्त किरणें जो हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगें ही हैं। अवरक्त तरंगें कौन सी हैं? विद्युत चुंबकीय तरंगों को ही अवरक्त तरंग किरणें बोला जाता है। अनुदैर्ध्य कौन सी हैं? ध्वनि तरंगें हैं। याद रखिए ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। अब कुछ हिंदी से संबंधित क्वेश्चन पढ़ते हैं। किंकर्तव्यभिमूढ़ फ्रेंड्स <coughs> विज्ञान के मैंने बहुत सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस कराई है और आगे भी कराने वाली हूँ पेपर तक। बहुत सारे प्रश्नों के ऑब्जेक्टिव के वन लाइनर, मेरे नोट्स में जो तीन हज़ार वन लाइनर हैं विज्ञान के, उनकी प्रैक्टिस करा रही हूँ। अगर आपने नोट्स नहीं लिए हैं तो, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा उनको प्रश्नों को देखिए, वहाँ से प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ क्या होता है? किंकर्तव्यभिमूढ़ का तात्पर्य क्या होता है हिंदी में? अत्यंत मूर्ख, कर्तव्य परायण होना, विचित्र परिस्थितियाँ उत्पन्न करना या दुविधा में होना। तो किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ होता है दुविधा में होना। याद रखिएगा, किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ क्या होता है? किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ होता है दुविधा में होना। किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ क्या होता है? दुविधा में होना होता है किंकर्तव्यभिमूढ़ का अर्थ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द छांटिए। कष्ट, पुष्ट, रेशम या आषाढ़, इनमें से कौन सा आपको अशुद्ध दिख रहा है? तो देखिए पुष्ट जो है वो अशुद्ध दिख रहा है। ये पुष्ट ऐसा नहीं होता है, पुष्ट ये वाला सा आता है, सा षटकोण वाला सा पुष्ट में आता है, तो पुष्ट शब्द जो है वो अशुद्ध हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चिरंतर, चिरंतर शब्द का विलोम क्या है? देखिए चिरंतर मतलब क्या होता है? हमेशा के लिए। चिर अंत, चिर अंत मतलब हमेशा के लिए रहता है, अंत जब तक होगा तब तक के लिए रहता है, हमेशा के लिए रहता है। इसका विलोम क्या होगा? तो चिरंतक मतलब होता है हमेशा, तो इसका विलोम होगा जो पल भर के लिए रहता है, जो क्षणिक भर के लिए रहता है, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? क्षणिक हो जाएगा। चिरंतर का विलोम क्या हो जाएगा? चिरंतर का विलोम हो जाएगा क्षणिक। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? क्षणिक हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कलेजा मुख मुँह को आना मुहावरे का अर्थ क्या है? कलेजा मुँह को आना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? गहरा दुख की स्थिति, बहुत पछतावा होना, बहुत कष्ट होना या बना बनाया काम बिगड़ जाना। कलेजा मुँह को आना मुहावरे का अर्थ क्या है? बहुत ज़्यादा दुख होना, गहरा दुख होना। कलेजा मुँह को आने को क्या बोलेंगे? गहरे दुख की स्थिति में होना को क्या बोलते हैं? कलेजा मुँह को आना। कलेजा मुँह को आने को क्या बोलते हैं? गहरे दुख की स्थिति में होना। अगला क्वेश्चन है, चतुर्भुज में कौन सा समास है? चतुर्भुज में समास होता है बहुव्रीहि। कौन सा समास है चतुर्भुज में? चतुर्भुज में बहुव्रीहि समास होता है जिसकी चार भुजाएं हैं, जिनकी चार भुजाएं होती हैं। तो चतुर्भुज में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। अगर यहाँ पे इसमें कभी-कभी कंफ्यूजन होता है क्योंकि कभी-कभी यहाँ पे द्विगु समास भी आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे संख्या दी रही है, अगर द्विगु या तो बहुव्रीहि आएगा या द्विगु आएगा, दोनों में से कोई एक आएगा। बहुव्रीहि समास जो वो होता है जो, जो दोनों पद को अर्थ ना होते हुए प्रधान ना तो किसी तीसरे शब्द की जो बाहरी शब्द है उसकी प्रधानता बताते हैं, वहाँ पे बहुव्रीहि समास होता है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले ये मेरे पटवारी भर्ती के नोट्स हैं। अगर आप पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, ग्रुप टू की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे ये नोट्स ले सकते हैं। इसमें टोटल आपको दस बुकलेट मिलेंगी। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इस ग्रुप में क्या मिलने वाली है वो मैं पहले आपको बता देती हूँ। उसमें मिलने वाला है ये व्हाट्सएप का ग्रुप। ये व्हाट्सएप का ग्रुप केवल उन्हीं को मिलता है जो हमारा ये पटवारी का पैकेज लेता है, क्योंकि इस ग्रुप में ये ग्रुप आपके लिए एक ऑनलाइन कोचिंग का काम करता है। यहाँ मैं आपकी तैयारी कराती हूँ, छोटी-छोटी बारीक चीज़ें जहाँ जो आपको पता होना चाहिए, ट्रिक छोटी-छोटी, क्योंकि इतने कम समय में हर चीज़ पढ़ना इम्पॉसिबल है। तो इस ग्रुप में वो ही वही टॉपिक, वही चीज़ें बार-बार करवाई जाती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं। कंप्यूटर की शॉर्टकट की हो, कंप्यूटर के ऑब्जेक्टिव हो, इंग्लिश की ट्रिक्स हो, इंग्लिश के रूल्स हो, चाहे गणित की ट्रिक्स हो, रीजनिंग पूरी यहीं पे सॉल्व करवाई जाती है बहुत सरल तरीके से। हिंदी के बहुत सारे कठिन कठिन प्रश्न हैं, कंप्यूटर हो, चाहे प्रबंधन हो, और चाहे G.k हो, चाहे करंट अफेयर्स हो। करंट अफेयर्स की बुकलेट मैं दे चुकी हूँ और आने वाले करंट अफेयर्स में यहीं पे दिए जाएंगे। तो अगर आप ये नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये टोटल आपको दस बुकलेट मिलेंगी, जिसमें एक भारत सरकार की योजनाएं, करंट बजट, आर्थिक सर्वेक्षण, पशुधन जनगणना, इनसे संबंधित प्रश्न आते हैं, तो इसकी एक अलग बुकलेट रखी गई है। साथ में व्यापम की परीक्षाओं में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों से संबंधित एक बुकलेट रखी गई है। विज्ञान के तीन हज़ार वन लाइनर की बुकलेट रखी गई है। ये सभी आपको इक्कीस सौ निन्यानवे का ये पैकेज है। भारत में कहीं भी रहते हो ये डिलीवर हो जाएगा सात से आठ वर्किंग डेज में। और इसके साथ जो ग्रुप मिलता है, ग्रुप में रहकर आप अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो तो आप वो पूछ सकते हैं। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारी जितनी भी वीडियोस की पीडीएफ है वो भी आपको इसी ग्रुप में दी जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन अब हम करने वाले हैं अंग्रेजी। अंग्रेजी का पहला क्वेश्चन है हाउ, ये थोड़ा सा ब्लर आ गया है, मैं बोल रही हूँ बस यही पेज आ गया है थोड़ा सा blur. How are you blank with your job.
Are you enjoying it, आप अपनी जॉब के साथ क्या कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, क्या बहुत उत्साहित हो रहे हैं जॉब के साथ, जॉब के साथ बहुत कामयाबी हासिल कर रहे हैं। गेटिंग ऑन मतलब आप कर रहे हैं, क्या पा रहे हैं, क्या गेन कर रहे हैं। तो keeping on, going on, getting on and carrying on. तो how are you getting on, आप उससे क्या पा रहे हैं, आप अपनी जॉब के बारे में आ रहा है विथ योर जॉब, तो how are you getting on आ जाएगा। क्या आ जाएगा, how are you getting on आ जाएगा विथ योर जॉब। आप अपनी जॉब से क्या गेट कर रहे हो, क्या पा रहे हो। आर यू एंजॉइंग इट, क्या आप उसको एंजॉय कर रहे हैं, तो क्या आ जाएगा, गेटिंग इट। अगला क्वेश्चन है when I called, when I called her she doing her assignment. मैंने उसको, जब मैंने उसको बुलाया, सी डूइंग हर असाइनमेंट, तब वह अपना असाइनमेंट, जब वह उसका अपना असाइनमेंट कर रही थी। तो आपको ये बताना है कि इनमें एरर कौन सा है। तो देखिए आप देख रहे हैं कि सी के साथ लगा है डूइंग। कभी भी जो आई एन जी लगता है और आई एन जी लगता है तो या तो हम लगाते हैं उसमें इज़ एम आर या हम लगाते हैं वाज वर। हम यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे कॉल्ड है, कॉल्ड मतलब यहाँ पे पास्ट की बात कर रहे हैं। तो जब पास्ट की बात कर रहे हैं और आई एन जी आता है तो इसका मतलब वहाँ पे पास्ट कंटिन्यूअस होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वाज डूइंग। तो क्या पूरा सेंटेंस क्या हो जाएगा, सी वाज डूइंग। तो यहाँ पे ये वाला सी वाला आंसर जो है वो सही हो जाएगा कि when I called her she doing her assignment. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी वॉज डूइंग। क्या आंसर हो जाएगा, सी वॉज डूइंग, इसका आंसर हो जाएगा। When I called her she was doing her assignment. अगला क्वेश्चन है last night the dog blank for a long time. Last night कुत्ता जो था फॉर अ लॉन्ग टाइम। अब इसमें क्या हम क्या इसका यूज़ करें कि ये, ये इसका मतलब ये निकल रहा है कि पिछली रात को कुत्ता है, कुत्ता जो था वो बहुत लंबे समय के लिए भौंक रहा था। तो लास्ट नाइट की बात कर रहे हैं तो ये हमको पता है कि को पास्ट की कोई चीज़ हो रही है। लास्ट नाइट कुत्ता भौंक रहा था लंबे समय के लिए। तो had been working, barking, has been barking, barking या वुड बी बार्किंग। तो हम मैंने अभी बताया आपको कि पास्ट की बात चल रही थी तो हैज तो आएगा ही नहीं, वर्किंग की भी बात, तो अभी ये पास्ट की बात, लास्ट नाइट की बात चल रही है और बार्किंग का मतलब होता है भौंक रहा है, तो ये प्रेजेंट की बात तो चल नहीं रही, तो ये बार्किंग भी, बार्किंग भी नहीं जाएगा। वुड बी बार्किंग इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि हम भौंकेगा, भौंकने भौंक सकता है, तो ऐसा तो हम बात नहीं कर रहे हैं, हम पास्ट की बात कर रहे हैं। तो पास्ट में क्या आ जाएगा, हैड बीन बार्किंग, वो लंबे समय के लिए भौंक रहा था, लंबे समय से भौंक रहा था। लास्ट नाइट कुत्ता बहुत देर तक भौंक रहा था, इसको ऐसे बोलेंगे।
अगला क्वेश्चन है we blank a terrifying new last night, news last night. We blank a terrifying new, terrifying मतलब बहुत डरावनी न्यूज़, लास्ट नाइट। यहाँ भी देखो लास्ट आ रहा है। सबसे पहले ये देखा करो कि कौन सा सेंटेंस है, पास्ट है, प्रेजेंट है या फ्यूचर है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे लास्ट है तो इसका मतलब ये कौन सा सेंटेंस है, कौन सा टेंस है, इसका मतलब ये पास्ट टेंस है। तो <clears throat> पास्ट टेंस की बात करें तो here, heard, have been near या none to none of the, तो इसमें क्या आएगा, हम, मैं, हमने, मैंने या हमने, हमने एक टेरिफाइंग मतलब बहुत डरावनी न्यूज़ लास्ट नाइट को सुनी, सुनी थी। पास्ट की बात आ रही है तो मतलब पास्ट में क्या होता है, सेकेंड फॉर्म आ जाती है। तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, सेकेंड फॉर्म में हर्ड दिख रहा है। तो हमने लास्ट नाइट एक बहुत डरावनी आवाज़ को सुना था, तो हार्ड आ जाएगा जब, क्योंकि लास्ट नाइट की बात चल रही है इसलिए हार्ड आ जाएगा। ये सब आप देख रहे हैं, ये प्रेजेंट, here भी प्रेजेंट है, हैव बीन भी प्रेजेंट है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का है। The teacher want to see what the student blank in the garden. Teacher गया, देखो वेंट, यहाँ पे वेंट आ गया है। सेंटेंस से ही पहले समझ जाएगी जी कि कौन सा सेंटेंस है। टीचर वेंट, वेंट मतलब गो का, गो की सेकेंड फॉर्म है, और जब भी किसी भी वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगता है तो इसका मतलब वो कौन सा सेंट होता, सेंटेंस होता है, उसका मतलब वो पास्ट सेंटेंस होता है, पास्ट टेंस होता है। तो the teacher went to, teacher गया, see what the student blank in the garden, कि बच्चे गार्डन में क्या कर रहे हैं। अब पास्ट की बात चल रही है तो अब पास्ट कंटिन्यूस ही आएगा। तो यहाँ पे पास्ट कंटिन्यूस में आपको क्या दिख रहा है, वाज डूइंग, वर डूइंग, ये ए और बी में से ही दोनों आता है। लेकिन अब बात, अब देखो वाज आएगा कि वर आएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट, एक स्टूडेंट की बात नहीं हो रही है। जब एक स्टूडेंट की बात होती तो वाज का यूज़ होता, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट की बात हो रही है तो इसके साथ वर का यूज़ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब हम सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन देखते हैं। वन अनुसंधान शोध संस्थान कहाँ है? वन अनुसंधान शोध संस्थान कहाँ पर है? वन अनुसंधान शोध संस्थान है देहरादून में। कहाँ पर है वन अनुसंधान शोध संस्थान? देहरादून में है। इसकी एक ब्रांच जो है हमारे भोपाल में भी है। तो वन अनुसंधान शोध संस्थान कहाँ पर है? देहरादून में। मंडीदीप औद्योगिक क्षेत्र मध्य प्रदेश के किस जिले में है? मंडीदीप जिसको मंडीदीप जो है मध्य प्रदेश के कहाँ पर है? रायसेन जिले में है। मंडीदीप औद्योगिक क्षेत्र कहाँ पर है? मंडीदीप रायसेन में है। यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर का कारखाना भी है और ये एक बहुत बड़ा औद्योगिक क्षेत्र हमारे मध्य प्रदेश के रायसेन में। मध्य प्रदेश का महालेखाकार कार्यालय कहाँ है? मध्य प्रदेश का महालेखाकार कार्यालय ग्वालियर में है। पटवारी प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पे आपसे पूछें तो वो भी ग्वालियर में है। सभी ऑडिट वगैरह के जो काम होते हैं मध्य प्रदेश के वो सब ग्वालियर में ही होते हैं। राजस्व कार्यालय भी मध्य प्रदेश का ग्वालियर में ही है। अगला क्वेश्चन है, फेडरेशन जो फीफा है, federation international de football association, इसका मुख्यालय कहाँ है? स्पेन, जर्मनी, ज्यूरिख या कतर? तो फीफा का मुख्यालय है ज्यूरिख में। कहाँ पर है फीफा का मुख्यालय? ज्यूरिख में। क्योंकि फीफा अभी हुआ है तो इससे संबंधित प्रश्न, इससे संबंधित क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मैंने एक वीडियो भी इसके लिए बनाया है। इसके अलावा हमारे पटवारी के ग्रुप में भी फीफा से संबंधित क्वेश्चन डाले हैं, उनको अच्छे से कर लीजिएगा। कौन जीता, अर्जेंटीना जीता तो कितनी बार जीता, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। ये क्वेश्चन जो अगला वाला है ये तो आप समझ लो आना ही है, एक ना एक सेट में तो ये देंगे ही, क्योंकि चूंकि ये हमारे भारत में भी हुआ है और मध्य प्रदेश में भी हुआ है तो इसलिए ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आपसे पूछेंगे जी ट्वेंटी समिट दो हज़ार तेईस में कहाँ आयोजित किया जाएगा, तो ये कहाँ पे आयोजित किया जाना है? भारत में होगा। भारत में भी कहाँ होगा? हमारे मध्य प्रदेश में होगा, इंदौर में। विश्व में पॉम तेल की नदी किसको कहा जाता है? पाम तेल की नदी, नाइजर नदी, होंगो नदी, कांगो नदी या दामोदर नदी? तो विश्व में पाम तेल की नदी कहा जाता है नाइजर नदी को। किसको कहा जाता है? नाइजर नदी को कहा जाता है। होंगो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। दामोदर नदी को मरुस्थल कहा जाता है, मरुस्थल कहा जाता है दामोदर नदी को। और पाम तेल की नदी किसको कहा जाता है? नाइजर नदी को पाम तेल की नदी कहा जाता है। अगला है आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? आत्मीय सभा के संस्थापक थे राजा राममोहन राय। आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? राजा राममोहन राय। राजा राममोहन राम ने राय ने ब्रह्म समाज की भी स्थापना की थी 1828 में, और शायद अठारह सौ उनतीस में उन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। तो आत्मीय सभा की स्थापना राजा राममोहन राय ने की थी और ब्रह्म समाज की स्थापना भी राजा राममोहन राय ने 1828 में की थी। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सअप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। ये मेरे इंस्टा की लिंक है Akanksha A K A N K S H A one nine five seven पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। G.k विद आकांक्षा से आप मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव नहीं है तो six two six zero one nine zero nine double four पर आप मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा और सेव it करके अपना नाम भेज दीजिएगा, आपका नंबर मेरे पास सेव हो जाएगा। पाँच तारीख से स्टेटस पर आपको बहुत महत्वपूर्ण तैयारी कराने वाली हूँ, वो पूरी तरह निःशुल्क है, तो आपको वो तैयारी मिलती रहेगी। तो इस पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सीरी के किले का निर्माण किसने करवाया था? सीरी के किले का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। सीरी के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो सीरी के किले का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में भाग चार का में मौलिक कर्तव्य कब जोड़े गए? तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि मौलिक कर्तव्य संविधान के किस भाग में है, तो भाग चार का में है। और इनको कब जोड़ा गया था? इनको उन्नीस में जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में राज्यसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो मध्य प्रदेश में राज्यसभा की सीटें हैं ग्यारह और आपसे पूछें लोकसभा की कितनी सीटें हैं तो लोकसभा की हैं उनतीस। आपसे पूछें विधानसभा की कितनी है तो विधानसभा की हैं दो सौ तीस। तो ये तीनों ही याद रखिएगा, राज्यसभा की सीटें मध्य प्रदेश में ग्यारह हैं, लोकसभा की उनतीस हैं और राज्य विधानसभा की दो सौ तीस हैं। अगला क्वेश्चन है, त्रिस्तरीय रूप से पंचायतों के गठन का प्रावधान किसने दिया था? तो त्रिस्तरीय रूप से पंचायतों के गठन का प्रावधान दिया था बलवंत राय समिति ने उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में त्रिस्तरीय पंचायतों के गठन का प्रावधान दिया था। किसने दिया था? बलवंत राय मेहता समिति ने दिया था। संसार में आपको अधिकतर लोग कैसे प्रतीत होते हैं? स्वार्थी, सहयोगपूर्ण, तटस्थ या बहुरंगी? तो संसार में आपको इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो संसार में आपको अधिकतर लोग जो होंगे बहुरंगी दिखाई देंगे, मतलब अलग अलग प्रकार के दिखाई देंगे। एक सा व्यक्ति आपको बहुत कम मिलेगा, अलग हर व्यक्ति में अलग अलग गुण होंगे, मतलब वो बहुरंगी प्रकृति के लोग आपको संसार में दिखाई देंगे। अगला क्वेश्चन है, यह ज्ञात होने पर कि आपका साथी मादक पदार्थों का सेवन करने लगा है, आप उसका क्या करेंगे? उसका बहिष्कार करेंगे, उसका ध्यान नहीं देंगे, उसे मादक पदार्थों के कुप्रभावों के बारे में बताएंगे, उसके परिवार वालों को बताएंगे, आप क्या करेंगे? उसके परिवार, उसको उपयुक्त चिकित्सक के पास बताएंगे। तो हम उसको क्या करेंगे, उसको मादक पदार्थों के कुपरिणामों के बारे में बताएंगे। क्या करेंगे? मादक पदार्थों के कुपरिणामों के बारे में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, सुपर, अब कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन, सुपर कंप्यूटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग के लिए किया जाता है? सुपर कंप्यूटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बिजनेस कंप्यूट किया जाएगा आने वाले समय में बिजनेस कंप्यूटिंग के लिए, वो तो नॉर्मली पीसी का भी कर लेते हैं। डेस्कटॉप पब्लिशिंग, मौसम पूर्वना-, पूर्वानुमान या कंप्यूटर साधित डिजाइनिंग। तो आने वाले समय में सुपर कंप्यूटर का प्रयोग मौसम पूर्वानुमान के लिए किया जाएगा। आने वाले समय में सुपर कंप्यूटर का प्रयोग किस लिए किया जाएगा? मौसम के पूर्व अनुमान के लिए सुपर कंप्यूटर का प्रयोग किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पांचवी पीढ़ियों पीढ़ी के कंप्यूटर की क्या विशेषता है? पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता है कृत्रिम बुद्धिमत्ता या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों की विशेषता है। अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर में सभी अंकीय तथा तार्किक परिचालन किसके द्वारा किए जाते हैं? A L U, C U या रजिस्टर। ए एल यू का मतलब होता है arithmetical logical unit, C U, C U का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर मेमोरी का एक प्रकार है। तो सभी अंकीय तथा तार्किक परिचालन किसके द्वारा किए जाते हैं? ए एल यू मतलब अर्थमेटिक। आपको अर्थमेटिक से समझ में आ रहा होगा मैथमेटिकल, तो अर्थमेटिकल लॉजिकल ये यूनिट होती है और इसी के द्वारा सभी अंकीय तथा तार्किक परिचालन किए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, किसी प्रोग्राम में सर्वाधिक प्रयोग होने वाले इंस्ट्रक्शन लिए जाते हैं, कहाँ से लिए जाते हैं? हार्ड डिस्क से, रोम से, रैम से या सबसे? तो सब किसी प्रोग्राम में सर्वाधिक प्रयोग होने वाले जो इंस्ट्रक्शन लिए जाते हैं वो रैम से लिए जाते हैं। किसी प्रोग्राम में जो सर्वाधिक प्रयोग होने वाले इंस्ट्रक्शन होते हैं वो कहाँ से लेते हैं? रैम से। फ्रेंड्स, इसकी भी पीडीएफ मैं अभी पटवारी के पेड ग्रुप में डाल दूंगी, तो आप लोग इसको एक बार और अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। अधिकांश प्रोडक्ट पर बने प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या बोलते हैं? प्रिंटेड लाइन आप जान जाते होंगे, आप देखते हैं एक लाइनें लाइनें बनी होती हैं, अगर आप स्कैन करते हैं और पेमेंट कर देते हैं तो वो क्या होता है, वो उसको बार कोड बोलते हैं। जो अधिकांश प्रोडक्ट पर प्रिंटेड लाइन होती है उनको क्या बोलते हैं? बार कोड बोलते हैं। अब हम प्रबंधन से संबंधित क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रबंधन में से एक, प्रबंधन के तत्वों में एक नहीं है? देखो, नियोजन है, संगठन है, आदेश है। केंद्रीकरण क्यों नहीं हो? क्योंकि नियोजन में विकेंद्रीकरण प्रमुख होता है, केंद्रीकरण नहीं होता। मतलब एक ही जगह बीच में ही नहीं होती, सत्ता सब जगह पे बटी हुई होती है, तो इसमें केंद्रीकरण है नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन उत्पादन में रचनात्मक कारक बनता है? मानव संसाधन, मशीनरी, पूंजी या नियोजन। रचना कौन करता है, रचनात्मक कौन कराता है? मानव संसाधन करते हैं। प्रबंध की क्या विशेषता है? प्रबंध एक प्रक्रिया है, हाँ बिल्कुल है। प्रबंध एक गतिशील प्रक्रिया है, हाँ बिल्कुल है। प्रबंध एक सामाजिक प्रक्रिया है, हाँ बिल्कुल है। तो उपयुक्त सभी इसके आंसर हो जाएंगे, प्रक्रिया भी, गतिशील भी और सामाजिक प्रक्रिया भी। अगला क्वेश्चन है, प्रबंध के जन्मदाता कौन है? Henri Fayol, Adam Smith, Henry Ford या रॉबर्ट सिल। तो प्रबंध के जन्मदाता है हेनरी फेयोल। कौन है प्रबंध के जन्मदाता? प्रबंध के जन्मदाता हैं हेनरी फेयोल, याद रखिएगा। प्रबंध के जन्मदाता कौन है? प्रबंध के जन्मदाता हैं हेनरी फेयोल। अगला क्वेश्चन है, प्रबंधन में चयन, कौशल विकास, प्रशिक्षण आदि मानवीय गुणों की अवधारणा से क्या औचित्य है? नियोजन, संगठन, कर्मचारी, सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा किसमें एक कौशल विकास होता है, प्रशिक्षण द्वारा हम उसको और अच्छा कर सकते हैं, तो वो होता है कर्मचारी। एक कर्मचारी को ही हम चयन कर सकते हैं, एक कर्मचारी में ही हम कौशल का विकास कर सकते हैं, एक कर्मचारी को ही हम प्रशिक्षण दे सकते हैं और मानवीय गुणों की अवधारणा भी कर्मचारी में ही निहित है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उनचास का कर्मचारी। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। आशा है आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। ऐसे ही और भी प्रैक्टिस सेट में लेके आऊँगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। इसकी एक प्लेलिस्ट बना दूंगी patwari practice set की, तो ये जितने ज़्यादा प्रैक्टिस आप करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेटर रहेगा और उतनी ज़्यादा आपकी तैयारी होगी। अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक मिल जाएगी। Okay friends, thank you.